इस प्रव्लम को स्रॉल करते हैं क्वेशिन क्या कहता है 4 numbers are in the ratio of 1 is to 2 is to 3 is to 4 their sum is 16 the sum of first and the fourth number is equal to क्या कह रहा है कि 4 number है वो किस ratio में है 1 is to 2 is to 3 is to 4 के ratio में है और इन चारो number का जो sum है वो कितने के बराबर है 16 के तो question में पूछ रहा है कि first और fourth number के बीच का sum कितने के बराबर होगा वो बताईए तो माल लेते हैं कि जो numbers हैं वो किस तरीके से हैं x है 2x है 3x है और 4x है ठीक है यह हमने लेट के लिए कि यह चार numbers है और question क्या कहता है कि इन चारो numbers का जो sum है means x, 2x, 3x और 4x वो कितना है 16 है और यह हमने जो x, 2x, 3x और 4x क्यों माना है क्योंकि वो इसी format में मतलब 1 is to 2 is to 3 is to 4 की ratio में है तो यह उसी ratio में भी numbers को भी हमने लेट किया है हम इसको solve करेंगे तो यहां पर क्या आ जाएगा कि यह 10x बराबर 16 हो जाएगा means x बराबर कितना हो जाएगा 16 by 10 ठीक है यह हो जाएगा it means 1.6 जो है x की value आ जाएगी question क्या पूछता है first और fourth मतलब x plus 4x कितना होगा यह हमें question में पूछ रहा है it means 16 plus 6.4 that turn out to be 8 तो question इस question का जो सही answer है वो है option B 8